नमस्कार दोस्तो इस्टडियो पट्टिक्स पर आप सभी का स्वागत है दोस्तो आज जीके के बहुती इंट्रेस्टिंग और खास कोईशन संसर लेके आया हूँ तो तेयार रहे हर सवालों के जवाब देने के लिए सवाल नमबर फश्ट है किस भारती फिल्म में 91 गाने है इसका सई जवाब हो जाएगा इंद्र सभा में सवाल नमबर दो है दोस्तो भारत का पहला हावाई जाहाज कितनी उंचाई तक उड़ा था बहुती इंट्रेस्टिंग कुश्चन है इसका सई जवाब हो जाएगा पंदरा सो फीट तक सवाल नमबर तीन है रामायन और महाभारत में कितने समय का अंतर है आपका सई जवाब हो जाएगा सो वर्षों का सवाल नमबर चार कीस जानवर के सरीर में सबसे कम हड़िया होती है इसका सेंसर हो जाएगा चूहा सवाल नमबर पांच कीस देश में सबसे अधिक बिल्लिया पाई जाती है इसका सेंसर है पाकिस्तान में सवाल नमबर छे किस जीव का बच्चा सबसे बड़ा पेदा होता है इसका सेंसर है ब्लू वेल का सवाल नमबर साथ भारत के किस राज्य में सबसे कम बारिस होती है भारत का ऐसा कौन सा राज्य है जहां पर सबसे कम बारिस होती है आप का सई जवाब हो जाएगा राजिस्तान में भारत का राजिस्तान एक ऐसा राज्य है जहां पर सबसे कम वर्षा होती है और दोस्तो भारत का सबसे बड़ा राज्य छेतर अपल की दृष्टी में राजिस्तान ही है चलिए सवाल नमबर आठ कौन सा जीव कभी भी दूद नहीं पीता है इसका सेंसर है साप सवाल नमबर नौ दुनिया का सबसे साप पानी कहां पर मिलता है इसका सेंसर हो जाएगा कनाड़ा में सवाल नमबर दस किस देश की महला सबसे खुबसूरत माने जाती है इसका सबसे कम गाई किस देश में है आप सभी को पता होगा इसका सेंसर हो जाएगा पाकिस्तान में सवाल नमबर 12 कीज देश के लोग सबसे ज़्यादा पुजा करते हैं ऐसा कौन सा देशे जहां के लोग सबसे ज़्यादा पुजा करते हैं ये भी ये आप जानते होंगे इसका इनसर इसका सेंसर हो जाएगा भारत देश में भारत एक इसा देश है जहां पर सबसे ज़्यादा पुजा होती है सवाल नमबर तेरा ब्लेक पेगोडा किसे कहा जाता है ब्लेक पेगोडा किसे कहा जाता है इसका सेंसर हो जाएगा कॉनार्क के सूर्य मंदिर को सवाल नमबर 14 कीज देश के लोग भारत में नहीं गुम सकते हैं ऐसा कौन सा देश है जहां के लोग भारत में नहीं गुम सकते हैं इसका सही जवाब हो जाएगा उत्तर कोरिया के दोस्तों सवाल नमबर 15 और आज का आखरी हमारा सवाल है वी सो में पहली बार साइकल किसने चलाई थी इसा कौन सा परसन है कौन सा वेक्ति है जिसने पहली बार साइकल चलाई थी मतलब यह एक पहला इंसान था जिसने सबसे पहले साइकल चलाई थी आपका सही जवाब हो जाएगा मेक मिलन ने तो दोस्तो आज के लिए इतना ही मिलते हैं अगले नए जानकारी के साथ तब तक के लिए धन्यवाद अगर आप इस्टडी पॉइंट सिक्ष चैनल से अभी तक नहीं जूटे हैं तो वीडियो के निचे दे गई लाल गल के सब्सक्राइब बटन को दबाए और पास में लगी बेल आइकन को भी दबाए ताकि जब भी मैं नए नए वीडियो लेके रहूं तो उसकी नोटिफिकेशन सबसे वेलाब को मिल जाएं